इस कारिक्रम के पन्यार्जक हैं इस कारिक्रम के पन्यार्जक हैं हमें ऐसा सथपत कौन दिकाता? कौन बताता? कि हमारा सरूप क्या है? हमारा रूप क्या है क्या गाम है हमारा क्या धाम है हमारा क्या काम है हमारा और कैसे निश्काम होना है हमें यह सब कुछ कौन बताता वो स्वेयम चल करके हमें सत्पत दिखलाते हैं सच में उनका हर दिन हर पल बहुत आनंद मैं हैं वैसे हम तो दो-चार साल में एक बार ही उनके पास में जा पाते हैं लेकिन हमारी जुबापर दिन में चार बार तो आते ही आते हैं और हमारे मनों मस्तिशकों में अनगिनत बार आते हैं जितनी बार श्वास लेते हैं उन्ही के नाम की श्वास लेते हैं सच में ये रदय धड़कता है अगली बार जब धड़कता है तो सिर्फ इसी लिए कि शायद दर्शन होने वाले हैं वो दिखने वाले हार धड़कन हार श्वास उन्हीं की प्रतिक्षा करती रहती है बस वो ही चाहिए क्योंकि उन्होंने हमें वो दिया है जो अनंत अनंत जन्म जन्मांतरों में हम प्राप्त नहीं कर पाए उन्होंने वो सुध हमें दी है उन्होंने हमें वो भान कराया है जिसके लिए आक्मा प्रतिक्षा कर रही थी सधियों सधियों से निजितत्व का अमरत्पान करने के लिए उसका दर्शन करने के लिए मैं हूँ कौन? क्या हूँ मैं? कैसा हूँ मैं? कहा रहता हूँ मैं? क्या लक्ष है मेरा? क्या हो तिश है मेरा? वो अंतर जगत की यात्रा करा दी गुरुवर ने बाहर की यात्रा तो माबाब भी करा देते हैं पैसा दे देते हैं कोई रिष्टेदार भी यात्रा में ले जाते हैं लेकिन अंतर जकत की यात्रा कराने वाला तो कोई वेरला ही होता है सच आज मन कहता है गुरवर आप इस धरा पर ना आते तो नजाने हम जीवों का क्या होता आज इन पांच महिनों में जो एहमदाबाद में धर्म की बारिश हुई है वो गुरुदेव की एक कारण ही हुई है अगर वो कृपा की बारिश ना करते तो याँ धर्म की बारिश कहां से होती तो मन कहता है आज बिन बाती बिन जोती के हर दीप अधूरा लगता है बिन बाती बिन जोती के हर दीप अधूरा लगता है बिन फूलों बिन कलियों के हर वाग अधूरा लगता है बिन फूलों बिन कलियों के हर वाग अधूरा लगता है बिन चंदां बिन तारों के आखाश अधूरा लगता है बिन प्रभु बिन प्रभु के है और मेरे प्रभु तो गुरु वर आप ही है बिन प्रभु के बिन गुरुवर के यह भक्त अधूरा लगता है बिन गुरु के बिन गुरुवर के यह भक्त अधूरा लगता है गुरुदेव कहते हैं कहा अधूरा है फूर्ण हो तौं हाँ जब भी याद करू मैं तुम्हारे पास हो पास नहीं तुमारे साथ हूं हर वक्त, हर श्वासमें तुमारे ही साथ साथ हूं और सच में एहास होता है पर ऐसा ही समर्पन हमारे जीवन में अंति ग्षने तक बना रहे मुझे विश्वास है गुरु देव अंतिग क्षन तक जब ये प्राणों का विसरजन हो गुरु की दिविच्छवी का स्मरण करते करते ही प्राणों का विसरजन हो वितरात ताकाई लक्ष बनाते हुए ही बस वही चाहिए ऐसे आशा में ही प्राणों का विसरजन हो तो निश्चित है सद्गती एक भव या दो भव, ज्यादा भव नहीं हो सकते, कर्म भी हताश हो करके, हार करके चले जाएंगे, मुझे विश्वा से, पर अर्पन होना चाहिए, समर्पन बना रहना चाहिए, बस मैं अपनी चेतना को यही कहती हूँ, मैं अपने उप्यों को बस यही कहती हूँ, कि गुर अंतर द्वार गाड़ो, अजवाला देखाड़ो, अंतर द्वार गाड़ो, अजवाला देखाड़ो, बस गुरुवर, अंतर द्वार आप खुले ही रखना, हाँ, मेरे अंतर द्वार को भी आप ही खोल सकते हैं, ताकि मैं अपने भावी परमात्मा का भावी भगवान आत्मा का दर्शन कर सकूँ और जब भावी भगवान आत्मा का दर्शन हो जाता है तो दुनिया को क्या देखो आपको देखती हूं तो मुझे मेरी भावी भगवान आत्मा दिखती है आपके वीतराग चवी को देखो तो मेरी अंतर सुरूप की चवी दिखाई देती है अब क्या देखो दुनिया को कुछ है ही नहीं देखने के योग्य सच ये बात तो तै हो गई सत्गुरुदीनी ऐसी नजरिया हर कोई लागे मीतरे अब नहीं लागे कोई पराया सबसे हो गई प्रीतरे ए गुरुवर्ण आपने तो मुझे वो दिखा दिया हो जो शायद तिर्थंकर के काल में भी नहीं देख पाई थी निच आत्म तत्व की धुन उसी की अनुभूती उसी की प्रतीती की धुन बस और कुछ नहीं और जब आत्मा की धुन आगई आत्मा दिखने लगती है तो सभी शरीरों में भी सभी जीवों में भी वही ऐसी ही आत्मा दिखाई देती है जैसे हम अपने आम से ब्रेम करते हैं सभी से प्रीत उमड़ती है जब दिल में खुशी होती है तो चहरे पर रंग आही जाता है। कहते हैं ना, दिल में खुशी होती है तो चहरे पर रंग आही जाता है। चाहे शरीर कितना भी असबस्त हो, कोई फरक नहीं पड़ता। और मिले गुरु का सत्संग, तो जीने का धंग आही जाता है। बस ऐसा ही किया गुरुदेव ने, वो कहते हैं, मैंने कुछ नहीं किया, यही तो जादू किया। कुछ ना कहकर करके आपने सब कुछ कर दिया। कैसा होता है। मैंने सुना था। गुरु के पास उस शिष्य ने सब कुछ सिखा। जो गुरु के पास में था, जो गुरु को आता था, वो सब कुछ सिखा दिया। शिष्य को अंकार आ गया। उसने गुरु को धोखा देना चाहा। उसके भीतर में दार्शनिक होने की धुन थी, और मैं सबसे बड़ा, गुरु से भी मेरे नाम, मेरी प्रसिधी, मेरी किर्थी बढ़ती चली जाए, लेकिन उस मुर्ख को ये पता नहीं था, कि गुरु से आप शब्द सीख सकते हैं, भाशायन सीख सकते हैं, गुरु के अनु भूती की तरंग तो तभी आ सकती है, जब ऐसे ही महान गुरु बन जाओ, और हमारे गुरु तो ऐसे ही है, चाहे लाख उनके कोई निल्दा करें, चाहे लाख उनके लिए कोई कटू करें, कैसा कटू बरताव करें, लेकिन वो तो ऐसे अपने आप को तैयार कर चुके हैं, कि चाहे कुछ भी करे मेरे विपरीत मेरे बारे में मेरे प्रतिकूल में कुछ भी करता रहे पर मेरे तो सभाव के अनुकूल ही मैं रहता हूँ सदा मैं अपने सभाव के सदा अनुकूल रहता हूँ उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कोई अपना बन करके राख करने के लिए है या पराया हो करके द्वेश करने के लिए है उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता उन्होंने अपने आपको पितराक सुरूब से इतना कवर्ड करके रखा है इतना सुरक्षित करके रखा है कि उने के उपर जैसे कोई आवाज पहुंसती ही नहीं, जैसे कोई तरंग जाती ही नहीं हाँ हमारी कहानी के गुरु भी ऐसे ही थे, कोई फर्क नहीं पड़ा और उसका में बढ़ता गया, मैं, मैं, में क्योंकि शब्दों के माध्यम से पुन्य का करार था, पुन्य तीवरता से उसके जीवन में उधित हो रहा था, तो उसने जगें जगें विजय हासिल की, कई पंडितों को हरा दिया, और अब एक बहुत बड़ा पंडित था, गुरु के समकक्ष पंडित जब वो सामने आया, उसको ललका रहा उसने, शिश्य ने, और कहा मैं तुमसे वाद विवाद करना चाहता हूं, ठीक है, वाद विवाद शुरू हुआ, पुन्य का बहुत प्रबल उदय था, उसने उस बड़े पंडित को भी हरा दिया, और वो प्रतिक्षा कर रहा था कि गुरु मेरी तारीफ करे, मेरे लिए प्रशिंशा के शब्द उभारे, कहें, लेकिन गुरु चाहते थे कि तेरा मैं मिटे, मैं मिटे और तेरा सुरूप उभरे, पर उसका मैं मिटा नहीं, वो सोचता रहा कि गुरु मेरी तारीफ करेंगे, मैंने इतने बड़ी जंग जीती है शब्दों से जीत भी लिया, तो क्या, किसी के दिल को जीतो, तो समझे कि तुमने जीता है और जो दुसरों के दिलों को जीतता है, वही कर्मों को जीत पाता है, यह तह बात है जिसे हम जिन कहते हैं जिन कहते हैं जो अश्ट कर्मों को जीते सो जिन है, जो कशायों को जीते वो जिन है, जिनीद्र भगवान है वहाँ गुरु ने कुछ नहीं कहा पंडित जी के जाने के बाद में वो गुरु के पास में जाता है गरम गरम लोहे पर अगर चोट कर दी जाए तो उसका आकार बनाया जा सकता है ऐसा ही हुआ वो गुरू के पास खुद चल करके गया जब गुरू ने कोई शब्द नहीं बोला उसके भीतर में मांग तिल मिला रहा था अंकार को चोट लग रही थी कि गुरू ने मेरे लिए कुछ भी नहीं कहा पर गुरू सामाने नहीं होते है वो बहुत विशेश होते हैं भगवान के समतुल्य होते हैं यहां तक कि भगवान तो मौन रहते हैं पर गुरू मुखर होते हैं भगवान हमारी गलतियों को बताते हैं लेकिन गुरू हमारी गलतियों को बताते हैं बहुत बड़ी विशेशता है कोई तो हो जो हमारी गलतियों को बता सके और जो हमारी गलतियों को बताते हैं वो हमारे लिए प्रणम्य होते हैं अग्यानी जीव अगर कोई गलती उसकी बताता है तो वो चड़ जाता है वो उनके प्रती द्वीश करना शुरू कर देता है उन्हें पराया समझता है और जो थोथी बाते करके चिकनी चुपडी बाते करके माया जाल में शब्दों की छली भाशा में अगर उसकी प्रशंसा करता है तो सोचता है कि यही तो मेरा है जो मेरी प्रशंसा करता है कैसे समझाए उन्हें बहुत मुश्किल है संसार में ऐसे ही लोग बहुत मिल जाएंगे पर दुरलब हैं वे जो स्वयम दुखी हो करके किसी की गलतियों को कहें अपनी भी परवा नह करें कि वह मेरे प्रतिद्वेश करेगा वह मुझसे गलत व्यवहार करेगा इसकी भी चिंदा नहीं करते पर उसको सुधारना चाहते हैं इसी का नाम है गुरू सारे जहां की जागीर नजर आते हैं गुरू सारे जहां की जागीर नजर आते हैं सारे भक्तों की तकदीर नजर आते हैं, जरा डूब कर देखो तो विद्या के सागर में, जरा डूब कर देखो तो विद्या के सागर में, गुर्वर ही सच्चे महावीर नजर आते हैं, गुर्वर ही सच्चे महावीर नजर आते हैं. हमने देखा है गुरु चोट करते हैं पर जहां खोट होती है वही चोट करते हैं पर भीतर में प्रेम का स्नेह का हाथ दे करके चोट पर खोट पर चोट करते हैं ताकि वह सुधर जाए गुरु का स्नेह अनन्तात्मक होता है कहते हैं ना कि जो कर्म हमने बांधे हैं अनंत रूप में पर गुरु की भक्ति गुरु के प्रती बहुमान अगर हमारे रदे में किसी को दिखाने के लिए नहीं ही सहज रूप से अगर हमारे भीतर में गुरु के प्रती बहुमान है तो जो अनंत अनंत कर्म बंधे थे उसका मात्र अनंतवा भागी ही शेश रह जाता है इतनी शक्ती है गुरू की भक्ती में जो हमें मुक्ती तक ले जाने में सामर्थ प्रदान करती है जिसके अंदर मुक्ती जाने की सामर्थ नहीं है उसके अंदर भी सामर्थ भरनी की खशमता रखते हैं गुरु हाँ और हमारे गुरु कोई सामाजी गुरु नहीं है वो सिर्फ जैनों के गुरु नहीं है जन जन के गुरु है जिनों ने पशुओं तक के लिए सेवा का भाव रखा करुणा का भाव रखा, कई गोशालाइं खुलवा दी लाखों लाखों गायों को अभैदान मिला ऋने के आशिरवाद से कई जीवों को पुर्णायू मिले सभी जीवों को पुर्णायू मिले दिरगायू हो, अपनी उबरा तक पूरी जी सके इसके लिए पुर्णायु दिया गुरुदेव ने हाँ ओश्धाले चिकित साले और जो भी रोजगार थे उन्हें रोजगार मिले ऐसा भी आचारे भगवन ने विचार किया कोई लाचारी से अपना जीवन ना गुजारे और सिक्षा बहुत बहुत पुर्ण साधन है एक तरफ दिक्षा है तो दुसरी तरफ सिक्षा है इसके लिए आप एदेख रहें चोटी-चोटी बालिकाओं को आचारे भगवन ने प्रतिभास थली का रूप दे करके इन बेहनों को वहाँ पर निश्वन का अध्यन के लिए रखा ताकि बालिकाओं के अंदर संसकार आए एक बालिकाओं पढ़ेगी संसकारों के साथ में तो बहुत उभयकुल का वरधन करेगी इस तरह से आचारे भगवन ने बिलकुल दीरखु सुत्री जीवन प्रदान किया है अपने बहुत ही गहरी और लंबी सोज के माध्यम से आज पूरे देश का कल्याण हो विश्व के हर प्राणी के अंदर सुख और आनंद की धारा बहे ये विचार करते हुए आचारे भगवन ने ऐसे ऐसे सतकारी किये हैं भले ही उनकी उम्र आज 77 वर्ष की पुरुन हुई है लेकिन उननोंने अपने जीवन के 55 वर्ष तो दिक्षा में व्यतीत कर दिए सैयमित जीवन हार पल पल सैयमित जीवन में जिनोंने गुजारा है उनके हार पल के सैयम को प्रणाम करती हूँ उनके उस सुशुध और शुभ उपयोग को प्रणाम करती हूं उनके जीवन की जो समीती और गुपती रूप दशाएं हैं उसको मैं प्रणाम करती हूं गुरुदेव आपके विचारों को प्रणाम करती हूं आपकी जो आच्रण की दशा है उसको प्रणाम करती हूं आपकी हर पल-पल के जीवन को प्रणाम करती हूं गुरुभर, सच में आप धन्य है आपने जन्म लेकर के सार्थक कर दिया फिर कहती हूं, किसी की चार दिन की जिन्दगी सो काम करती है किसी की सो वर्ष की जिन्दगी कुछ भी नहीं करती धन्य है गुरुदे जिन्हों ने आपने इस जीवन के अंदर कई जन्मों के काम समेट लिए और लगता है बस एक या दो भवशेश है और आप शिगराती शिगरा अगर इस काल में भी मुक्ती होती तो आप मोक्ष चले जाते क्योंकि आपके जीवन की साधना इतनी संयमित है गुरुदे आपको मैं प्रणाम करती हूँ लेकिन जिसकी में कहानी सुना रही हो ना हाँ अभी तो वहाँ बिलकुल विपरीत मार्ग पर चल रहा है देखते हैं गुरुदी की एक वचन की एक भाशा के आलमवन ने करके उसका जीवन कितना परिवर्तित हो जाता है वो आय गुरु के पास में कि गुरुदे मेरी फिट थप थपाएंगे और कहेंगे तुमने मेरा नाम रोशन कर दिया पंडीत को जीत लिया बहुत बड़े पंडीत को जीत लिया लेकिन गुरुजी तो कुछ नहीं बोले गुरुजी ने कहा इस तरक जाल में फसा करके कब तक अप अंतर में स्थित हो जाओगे जो लक्ष तुमने बनाया है उसे कब हासिल करोगे कब आखिर कब गुरु ने अपने अंतर मन से कहा था और शिश्य के भीतर के द्वार खुल जाते हैं आखिर कब तक बोलते रहोगे बोलो कब तक यहाँ वाद विवाद में पढ़ते रहोगे कब तक अपने आत्मा से समवाद कब करोगे बोलो कुछ नहीं बोला अंतर द्वार खाड़ो अजवाडा दे खाड़ो अंतर द्वार खाड़ो गुरु अजवाडा दे खाड़ो ही गुरवर आप ही है जो आपकी पती भी अहंकार करू तो उस अहंकार को तोड़ने में सक्षम है तो आप ही है भगवाण नहीं तोड़ पाएंगे वो आप ही तोड़ पाएंगे और उसके भीतर के द्वार खुल गया है प्रकाश उसके भीतर में और कहते हैं उसका नाम था अर्पन अवाज जीवन भर्तक के लिए हो गया समर्पन और उसने जीवन में कभी भी अपना मुख नहीं खोला अधर नहीं खोले वह जीवन परियंत के लिए मौन हो गया इस कारिक्रम के पुन्यार जक्ते श्री कम्वरी लालजी सेठी एवं श्री सुमेर मलजी चाबडा की स्मृती में सेठी चाबडा परिवार निवासी गवाटी एवं कोलकाता श्रीमती रतनमणी देवी सेठी श्रीमती इंद्रा देवी चाबडा श्रीमती प्रिती जैन श्री सुरेंद्र जैन श्रीमती दिया जैन श्री सिध्धान्थ पौतरी दामाद श्रीमती सलोनी श्री सिध्धान्थ जीरारा दुलहन साडी श्रीमती मौनिका जैन श्री अर्नव, श्रीमतिरितिका जैन, श्रीविनीत जैन, विवान, देवर्ष, पुत्रियवंदामाद, श्रीमतिरितु चूडिवाल, श्री सुधिर्जी चूडिवाल, दोहेत्र, रिशित, हार्दिक, फर्म, इंद्रा लॉजस वियर हाउसिंग और लांजेस्टिक पार्क, नवकार, www.navkargroup.in, aluminium framework प्रणाली, column box, शटरेक और वस्तूत पादों के निर्माता, कोलकाता, पश्यम बंगाल